मैं हूँ आपकी दोस्त जिंदर मैं आज आपको यूट्यूब चैनल के मादम से अपने टेबल की उपर जो ये पॉलिश थोड़ी सी खराब हो गई है और जो इसके उपर निशान है इनको कैसे रिमूग किया जा सकता है और बिल्कुल पहले जैसे नया बनाया जा सकता है उसक सीटेबल पर जो भी स्टेञ्स आप देख रहे हैं मैं इस से साफ होस्ते हैं है आप है इस सारी político कर रहा को कि मेरे स्टेंग डिशू पर लिर ़िया है जैसे अब जांते ही है यह प्यूर्म है तो इसको आप पानी से नहीं कर सकते, क्योंकि यह खराब हो जाएगा, इसको आप देख सकते हो कितना गंदा हो रहा था, मैंने इसलिए आप यहाँ पर ही रखा था, कि ताकि मैं आपको दिखा पाऊं, कि यह प्रोड़क्ट हमारा कितना एफेक्टिव है, दो मिनट के लिए मैंने इसको लगा के छोड़ दिया है, अब आप देखिए, मैंने एक टिशू ले लिया है, टिशू से सारे ही स्ट्रेंग्स हैं, जो इसके रिमूव हो गए हैं, क्योंकि यह पुराने जितने पुराने दाग हो जाते हैं, थोड़े सा इनके उपर हमारे को मेनत करने पड़ती है, बड़ यह अच्छे से क्लीन हो जाते हैं, हम अपनी वुड़न को टेवल को बचा भी लिया, और इसको क्लीन भी कर लिया, विदाउट यूजिंग वाटर, अब जैसे कि अब देख रहे हैं कि क्लीन तो हो गया, बट मैं इसके उपर चाती हूं कि मेरी जो वुड़न की सर्फेस है, वो भी अच्छे से रहे, तो मेरे पास एक और प्रोड़क्ट है, मोधी केर का, माइटी इन वन, शाइन अन प्रोटेक्ट, यह ग्लॉश शाइन है, यूवी प्रोटेक्शन के साथ है, देखिए, मैं सिरब थोड़ा सा ही एरिया कवर कर रहे हूं, ताकि मैं आप लोगों को बताता हूं, यह हमें एक लेयर बनानी है इस पर, कि आपको पॉलिश वली लुक का रहे, देखिए, देख पारें आप, क्लियर है, अब आपको यह दिखा, और यह देखिए, यह एरिया है, यह मैंने, यह सर्फेस पूरी छोड़ दिये, इसलिए छोड़िए, ताकि आप लोगों को पता लग सके, कि मेरे यह जो माइटी इन वन क्लिंजर था, और जो इसका प्रोटेक्टर था, उसका क्या यूज है, अब यह देखिए, यह बिल्कुल ड्राई हो चुक है, बिल्कुल ड्राई है, और बिल्कुल एज इस लुक का रही है, जैसे बिल्कुल ब्रैंड न्यू होता है, इसे ही आप लेदर के जो प्रोडक्ट्स होते हैं, लेदर के पर्सिस हैं, आपकी शूज हैं, जिनको आप वाश नहीं कर सकते हैं, ऐसे ही इससे जो माइटी इन वन क्लिंजर हैं, और जो शाइनर हैं, दोनों से यूज करके, उनको पहले साफ कर सकते हैं, और फिर उनकी जो shining है उसको बरकरार भी रख सकते हैं अपने leather purses and shoes की life को बढ़ा सकते हैं that's all from